पयूप संभागी परिवहन कार्याले रुद्रपूर द्वारा ओवरलोड वाहनों ओवर हाइट समेत अन्य वाहनों के खिलाप अभियान चला कर पिछले तीन माह में लगभग 46 लाक रुपे का जुर्माना वसूला गया है परिवहन विभाग ने कहा है आगे भी इसी तरह की कारवाही की जाएगी रुद्रपूर आटियो निखिल शर्मा ने बताया कि विभाग ने पहले लोगों को जाग रुप किया लेकिन इसके बाद भी ओवरलोड वाहनों को ओवर हाइट लिजाने के लिए चलाया जा रहा था इनने रोकने के लिए विभाग ने लगा तार कारवाही की इसी के चलते जनपद में जगे-जगे स्थानों पर चेकिंग अभ्यान भी चलाया जा रहा है देखे बिछले तीन माह फरवरी मार्च और एप्रिल में ओवर हाइट ओवरलोडिंग गाड़ी में अल्टरेशन इन अपरातों में लगबग 200 चलान होया है और इनसे जो आर्थिक दंड पिछले तीन महिने में बसूला गया है वो साट ना के करीब कर आर्थिक दंड इन से है तो हम हमारे जो आ रहा ही साब है उनके साथ मिलें एक टेखनिकल इंस्पेक्शन बे कर रहे है और यह जो डगगा मारी में बसें चल रही है इनके खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है इस तरह की कारवाईयां लगता चलती रहेंगी